नमस्कार, मैं अनिता कुशवाहा और आप देख रहे हैं inkhabar bihar. कल 3 अक्टूबर को CM Nitish Kumar की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक रखी गई थी, जिसमें कुल 14 एजेंडों पर मुहर लगाए जाने की बड़ी खबर सामने आई है। आपको बता दें कि बिहार सरकार ने 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के दिन जाति आधारित जनगणना की रिपोर्ट जारी की थी। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसे लेकर कल एक सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, लेकिन ऑल पार्टी मीटिंग से पहले मुख्यमंत्री ने कैबिनेट बैठक बुला ली, जिसमें 14 एजेंडों पर मुहर लगाने की बात सामने आई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में ये महत्वपूर्ण कैबिनेट बैठक मुख्य सचिवालय में चली थी। नीतीश कैबिनेट ने ग्रामीण विकास विभाग, विज्ञान, प्रौद्योगिकी और तकनीकी शिक्षा विभाग, सामान्य प्रशासन विभाग, खाद्य और उपभोक्ता संरक्षण विभाग, योजना एवं विकास विभाग, पशु एवं मत्स्य संसाधन, परिवहन और पथ निर्माण विभाग से जुड़े 14 प्रस्तावों पर स्वीकृति दी है। हालांकि कैबिनेट बैठक में जाति आधारित जनगणना की रिपोर्ट पर कोई भी चर्चा नहीं की गई थी। अगर बात करें स्वीकृति हुए एजेंडों की, तो इस कैबिनेट बैठक में APJ Abdul Kalam science centre के लिए 6 करोड़ की स्वीकृति मिली है। ये राशि लॉर्ड कल्चर रिसोर्स के लिए सरकार की तरफ से दी गई है। यही नहीं, नीतीश कैबिनेट ने न्यायिक सेवाओं में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों को आरक्षण देने के लिए नियमावली में संशोधन करने को हरी झंडी दी है। बता दें कि सिर्फ सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों को आरक्षण मिलने का रास्ता खुल जाएगा। वहीं बिहार उच्च न्याय सेवा संशोधन नियमावली 1951 और बिहार असैनिक सेवा शाखा भर्ती नियमावली 1955 में संशोधन की मंजूरी भी दी गई है। इसके अलावा सरकार की तरफ से उच्च न्याय सेवा संशोधन नियमावली 2023 पर भी मुहर लगाई गई है। इससे अब आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों को 10% तक लाभ मिला करेगा। इसके अलावा राज्य में नाबार्ड के सहयोग से 100 पशु अस्पतालों का निर्माण कराने की भी मंजूरी मिल गई है। बता दें कि इसके लिए कैबिनेट द्वारा लगभग 107 करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। वहीं समस्तीपुर के दल सिंह सराय यार्ड के पास फ्लाईओवर बनाया जाएगा। इसके साथ ही लेवल क्रॉसिंग आरओबी बनाया जाएगा। इसके लिए सरकार 135 करोड़ रुपए खर्च करेगी। वहीं नीतीश सरकार ने राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय और राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थानों के भवन मरम्मत और अनुक्षरण के लिए प्राचार्य की शक्तियां बढ़ा दी हैं। बता दें कि बिहार अभियंत्रण विश्वविद्यालय पटना में कुल 16 पदों के सृजन पर सरकार की तरफ से मुहर लगाई गई है। यही नहीं, राज्य न्यायिक सेवा में होने वाली बहाली में भी अब अभ्यर्थियों को ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन का लाभ मिला करेगा। साथ ही जिला उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग में 30 पदों को सृजित कर नियुक्त किया जाएगा। बता दें कि कल शाम को CM Nitish Kumar की अध्यक्षता में सर्वदलीय बैठक भी कराई गई थी। इस दौरान बीजेपी और अन्य दलों द्वारा जाति आधारित जनगणना के आंकड़ों को लेकर राज्य सरकार का घेराव भी किया गया। इस बैठक में 9 दलों को बुलाया गया था। ये बैठक मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में सीएम सचिवालय में हुई थी।
बता दें कि इस बैठक में जाति आधारित गणना के आंकड़ों पर चर्चा हुई थी। वहीं बीजेपी के नेता और हम संयोजक जीतन राम मांझी ने मौजूदा जाति आधारित गणना में कई तरह की खामियों को सरकार के सामने रखा, जिसे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गंभीरता से लेते हुए संबंधित अधिकारी को उसे दूर करने की बात कही है। बताया जा रहा है कि इस दौरान विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष हरि सहनी ने इस जाति गणना की रिपोर्ट को लेकर कटाक्ष करते हुए कहा कि जिस तरह कोई परीक्षा में एवरेज मार्किंग किया जाता है, उसी तरह इसमें भी किया गया है। किसी को घटाकर किसी को बढ़ाकर दिया गया है। इससे स्थिति ये हो गई है, कहीं खुशी तो कहीं गम। एक जाति को कई वर्गों में बांट दिया गया है। बता दें कि इस बैठक में सामाजिक और आर्थिक सर्वेक्षण के आंकड़े नहीं रखे गए हैं, जिसका बीजेपी विरोध कर रही है। मुख्यमंत्री नीतीश ने ये आश्वासन दिया है कि सामाजिक और आर्थिक सर्वेक्षण के आंकड़ों को विधानसभा के सत्र के दौरान रखा जाएगा। अभी के लिए बस इतना ही। आगे बिहार की तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ सिर्फ inkhabar bihar पर।